अभी तो धूप वगैरह है और इधर चल फिर रहे हैं, थोड़ा सा अच्छा लग रहा है, इसलिए तो इधर आए हैं जमुनिया डैम तरफ।
अंकल मछली पकड़ रहे हैं, तो उधर आप लोग को उधर दिखाता हूँ, आप लोग को इधर दिखाता हूँ किस कितना जो मछली पकड़ा हुआ है।
नहीं, उसको काहे वीडियो कीजिएगा। दो पकड़े हैं, छोटा छोटा है।
ओ हेलो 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 बड़केटा फसल है। बाकी गाइस देख सकते हैं इधर का व्यू हो रहा Bishnugarh. Bishnugarh में कभी पधारिए यहाँ पे और इधर का मज़ा लीजिए। Hey guys, welcome to my new blog. So guys अभी आए हैं Bishnugarh तरफ और यहाँ पे रुके हैं, अभी जाने वाले हैं जमुनिया डैम, वहाँ पे वहाँ का व्यू दिखाएंगे। बेसिकली इधर आए थे काम पे तो सोचे चलो उधर घूम लेते हैं जमुनिया डैम। अगर आप इधर आते हैं अकेले तो आ सकते हैं इधर थोड़े समय के लिए वॉकिंग करने के लिए, अच्छा रहेगा आपके लिए। सो यहाँ पे रुके हैं रास्ते में, तो अभी जाते हैं जमुनिया डैम तरफ और आपको व्यू दिखाते हैं, काफ़ी अच्छा लगेगा देखकर आपको। तो निकलते हैं। इधर सभी लोग घूमने के लिए आते हैं, आदमी से लेकर जानवर तक सभी लोग आते हैं। और इधर का नज़ारा काफ़ी ज़्यादा मस्त है ना। बकरी वगैरह जो चराने वाले होते हैं ना, सो इधर ही चराने के लिए लेते आ जाते हैं। सो देख सकते हैं वो वाली बकरा है शायद, फूल खा रहा है। लांटाना प्लांट्स कहते हैं, लांटाना पौधा है ये। गाइस अभी ना हवा चल रहा है, आए थे नवादा काम से, उसके बाद इधर आ गए हैं जमुनिया डैम तरफ घूमने के लिए। इस डैम पे ना गाइस पानी ना उतना ज़्यादा भरा नहीं है, काफ़ी ज़्यादा कम है, बहुत ज़्यादा कम है। पहले ऐसा होता था ना कि ये सब पत्थर है ना, यहाँ तक पानी रहता था, लेकिन अभी उतना ज़्यादा पानी नहीं है।
बाकी गाइस देख सकते हैं इधर का व्यू काफ़ी ज़्यादा मस्त है। इधर वॉकिंग करने में ना बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। उधर का व्यू देख सकते हैं, पानी भी नहीं जा रहा है बेसिकली उधर, पानी तो बहुत ज़्यादा कम है जमुनिया डैम में। बाकी सब नज़ारा देख सकते हैं। हो रहा Bishnugarh, यहाँ पे बैठने का जगह मस्त है और यहाँ से व्यू का एंजॉय ले सकते हैं जमुनिया डैम का। देख सकते हैं गाइस प्लांट्स वगैरह कितना ज़्यादा लग गया है। अभी रास्ते हैं टहलने के लिए, वॉकिंग करने के लिए। ये प्लांट्स वगैरह है ना, इससे हरियाली दिख रहा है, हरा भरा दिख रहा है। हम लोग तीन लोग आए थे बेसिकली इधर, एक वहीं पे रही है और हम लोग दो इधर आए हैं। मेरे साथ रवि आया है, पीछे देख सकते हैं वो वॉकिंग कर रहा है। सो, अभी तो धूप वगैरह है और इधर चल फिर रहे हैं, थोड़ा सा अच्छा लग रहा है, इसलिए तो इधर आए हैं जमुनिया डैम तरफ। वहाँ पे गाइस देख सकते हैं मछली मारने के लिए आए हैं Bishnugarh वाले। यहाँ पर लोग मछली मारने के लिए आ गए हैं। सो, देखकर थोड़ा अजीब लग रहा है, अजीब तो नहीं लगना चाहिए। बहुत लोग आए हैं गाइस बाइक से मछली मारने के लिए, बंसी वगैरह लेके बैठे हैं और मछली मार रहे हैं। बाकी यहाँ से देख सकते हैं कैसा क्या है। सो गाइस ये सब क्या है आप सब बता सकते हैं। लाल लाल सा दिख रहा है, मस्त दिख रहा है गाइस। हम दोनों भाई लोग यहाँ पे बैठे हैं और अभी धूप पड़ रहा है। इधर नीचे तरफ जाते हैं गाइस, थोड़ा सा सामने जाके दिखाते हैं पानी वगैरह। नीचे जा रहे हैं और यहाँ पे एक दादाजी मछली मार रहे हैं। सो देखते हैं कितना ज़्यादा मार के रखे होंगे। बहुत लोग आए हैं मछली मारने के लिए। कते मार लिखो ये को ना पार लिखी
ये को
ओ येलो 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 बड़केटा फसल है।
बहुत देर के बाद फंसा है।
अभी तक यही वाला मिला ने।
हम्म अभी तो फर्स्ट वाला वो
<laughs> हमें लिए इसलिए। <laughs>
एगो अभी फर्स्ट मारा का
अच्छा इधर है घर आपका ना।
हम्म
वहाँ पे एक दादाजी ना एक मछली मारा, जब मैं सामने गया <laughs> सामने गया तभी मिला, फर्स्ट मछली आया था, फंसा था। बोले बोल अभी अभी फर्स्ट ही फंसा है ये वाला।
अंकल मछली पकड़ रहे हैं तो उधर आप लोग को उधर दिखाता हूँ। तो अभी अंकल जो है मछली पकड़ रहा है। आप कितना बजे से अंकल जो यहाँ मछली पकड़ रहे हैं?
इधर आ जाओ, इधर आ जाओ, इधर आ जाओ। बोले ना साढ़े ग्यारह बजे आए।
साढ़े ग्यारह बजे देख सकते हो अभी यहाँ आए हैं और दिखाते हैं आप लोग को इधर कितना जो अंकल मछली जो पकड़े हैं। सो आप लोग को इधर दिखाता हूँ, जो काफ़ी मेहनत कर रहा है सुबह से ग्यारह बजे यहाँ आकर बैठे हुए हैं। आप लोग को इधर दिखाता हूँ किस कितना जो मछली पकड़ा हुआ है,
नहीं उसको काहे वीडियो कीजिएगा, दो पकड़े हैं, छोटा छोटा है
छोटे छोटा छोटा पकड़े हैं। और देख सकते हो अभी अंकल अभी जो है मछली पकड़ रहे हैं।
बस उतने जो है।
सो यहाँ पे बैठे हैं दोनों, कुछ समय और रहेंगे उसके बाद घर तरफ निकलेंगे। आज तो धूप वगैरह है गाइस, कल तो अपने घर तरफ बारिश हो रहा था।
देख सकते हो यहाँ का व्यू। और इधर मेरा भाई पीछे बैठा हुआ है। और
पानी से खेल रहे हैं, पानी से। <laughs>
और देख सकते हो काफ़ी सुंदर इधर का व्यू आ रहा है।
सच में गाइस बहुत सुंदर है इधर का नेचर ना, इतना ज़्यादा मस्त लग रहा है ना। इधर आप लोग आइए कभी घूमने के लिए, बहुत ज़्यादा मस्त लगेगा। इधर का जो हवा चल रहा है ना, ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है हवा जब बहता है तो। नेचर काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत है जमुनिया डैम का। Bishnugarh में कभी पधारिए यहाँ पे और इधर का मज़ा लीजिए। इधर तो पानी बहुत ज़्यादा सूख चुका है, ज़्यादा पानी रहता ना तो सप्लाई होता पानी, उधर जाता पानी बहता। जिस समय आए थे उस समय उतना ज़्यादा धूप नहीं था, थोड़ा थोड़ा सा था। अभी तो कुछ ज़्यादा ही धूप पड़ रहा है इधर जमुनिया डैम में। यहाँ पे ना टायर ना, गाड़ी के टायर ना स्लिप करता है क्योंकि मिट्टी ना गीली गीली हो रखी है पूरा। उस तरफ जाने वाले हैं। यहाँ पे एक पुराना नाव है जमुनिया डैम में, देख सकते हैं कैसा है सो। इधर से आप निकलेंगे, अब घर जाएंगे क्योंकि टाइम हो गया है। आज बेसिकली बुधवार है, सो banaso में आज बाज़ार भी होगी, तो उधर थोड़ा सा घूमेंगे फिरेंगे, उसके बाद घर निकलेंगे। सो गाइज़ इस ब्लॉग को यहीं पे एंड करते हैं। अगर आपको ये वाली ब्लॉग पसंद आया होगा तो गाइज़ लाइक करें एंड कमेंट करें। अगर चैनल पर नए हैं तो गाइज़ सब्सक्राइब now. सो मिलते हैं अगले नए ब्लॉग में। सो गाइज़ बाय, जय हिंद। इस डैम में इतना ज़्यादा पानी ख़त्म, क्या बोलो तो।
सूख चुका है।